परम सत्कारयोग गुरु प्यारी साध संगत जियो, अगर आपने भी बाबा जी की फ़ोटो को अपने घर की दीवारों पर लगाया हुआ है तो ये साखी आपको ज़रूर सुननी चाहिए। आज की ये साखी एक सत्संगी परिवार की है। परिवार का मुखिया जिसका नाम सुखदेव सिंह था, जो कि मजदूर था। दो महीनों के बाद उसकी बेटी की शादी थी और उसने सारी उम्र मेहनत करके अपनी बेटी की शादी के लिए कुछ पैसे इकट्ठे किए थे। उसने उन पैसों से अपनी बेटी की शादी के लिए कुछ गहने भी बनवाए थे। अब उसने सोचा कि बेटी की शादी है, उसने अपने घर चले जाना है। उससे पहले मैं अपने परिवार के साथ डेरे में जाकर बाबा जी के दर्शन कर आता हूँ। ये बात उसने अपने परिवार वालों के साथ साझा की। कल हम डेरे जाएंगे। सभी बहुत खुश थे। सुखदेव को बस एक बात का डर था कि घर में गहने पड़े हुए हैं। वो जाने से पहले अपने पड़ोस वाले घर में ये कहकर गया कि मैं डेरे जा रहा हूँ, आप घर का ख्याल रखना। सुखदेव ने अपने घर की चाबी अपने पड़ोसी को देकर डेरे चला गया। सुखदेव के पड़ोसी को पता था कि सुखदेव ने अपनी बेटी की शादी के लिए गहने बनवाए हुए थे और उसके मन में लालच आ गया। उसके पास सुखदेव के घर की चाबी पहले से ही थी। उसने सुखदेव के घर का दरवाज़ा खोल लिया और अंदर चला गया। अंदर जाकर वो गहने ढूंढने में लग गया। सब जगह ढूंढने पर जब उसे गहने ना मिले, फिर उसकी नज़र बाबा जी की फ़ोटो के पास पड़ी हुई संदूक पर गई। जब उसने संदूक को खोलने की कोशिश की तो उसको जोरदार झटका लगा। अब वो अपने घर गया और ताला तोड़ने के लिए हथौड़ी लेकर आया। जब उसने ताले पर हथौड़ी को मारा तो हथौड़ी टूट गई। उसके बार बार कोशिश करने पर भी जब ताला ना खुला, तब उसे समझ आ गया था कि इस घर में ज़रूर कोई ना कोई शक्ति है। फिर उसने बाबा जी की फ़ोटो को देखा जो उसे देखकर मुस्कुरा रही थी। उसने दोनों हाथ जोड़कर बाबा जी से माफ़ी मांगी और अपने घर चला गया। जब सुखदेव डेरे से वापस घर आया, तब उसका पड़ोसी सुखदेव के पैरों में पड़ गया और कहने लगा, भाई मुझे माफ़ कर दे, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, मेरे मन में लालच आ गया था। फिर उसने सुखदेव को सारी बात बताई। तुम्हारे बाबा जी में बहुत शक्ति है, क्या तुम मुझे डेरे ले जाओगे? मैंने बाबा जी के दर्शन करने हैं। सुखदेव ने कहा, हाँ भाई, अगली बार जब मैं डेरे जाऊंगा तो तुम्हें साथ लेकर जाऊंगा। सुखदेव के पड़ोसी में इतनी तड़प उठी कि वो अकेला ही डेरे चला गया और डेरे में जाकर उसने बाबा जी के दर्शन किए। उस दिन से वो सत्संगी बन गया। आज की साखी यहीं पर समाप्त होती है। आज की साखी से हमें ये सीखना चाहिए कि अगर हम अपने बाबा जी से सच्चा प्यार करते हैं तो वो हमारे लिए क्या कुछ नहीं करते। मैं आशा करता हूँ कि आप इस साखी से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखे होंगे। साखी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। अगर आप बाबा जी की प्यारी प्यारी साखियाँ सुनना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल पर हम हर रोज़ बाबा जी की साखियाँ अपलोड करते हैं। संगत जी, हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में नई साखी के साथ।